हेलो दोस्तों, welcome back free circuit lab में आपको स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम लोग बात करेंगे इस mosquito bat के बारे में। इसके अंदर हम लोग देखेंगे खोलकर कि इसके अंदर सर्किट कैसा है, ये कैसे काम करता है, इसमें कितना voltage जनरेट होती है, ये सब हम लोग डिस्कस करेंगे और इसका सर्किट डायग्राम भी ड्रॉ करके आपको दिखाऊंगा किस तरह से ये काम करती है। दोस्तों चलिए इस चीज़ को हम लोग ओपन कर लेते हैं। उससे पहले जस्ट एक ओवरव्यू दे देता हूँ कि ये चीज़ एक्चुअली है क्या। तो ये एक्चुअली मॉस्किटो मारने का एक डिवाइस है। इसका यहाँ पर ऑफ ऑन स्विच है, इसको आप लोग यहाँ पर ऑन करेंगे, फिर इस बटन को दबाएंगे तो ये working वाला लाइट ग्लो करती है। तब ये जो है इस नेट में एक high voltage छोड़ती है, जहाँ पर माइनस दोनों साइड में है और प्लस बीच में जो छोटा नेट है उसमें है। ये जो high voltage जनरेट करती है ये सेवरल किलो वोल्ट की होती है, तो ये ऐसे स्पार्किंग बनाता है, ये देखिए। तो इससे क्या होता है, अगर कोई मॉस्किटो या फिर कोई भी बाग इसके अंदर जाती है तो वो जो है यहाँ पर स्पार्किंग में मर जाती है, क्योंकि यहाँ पर स्पार्किंग क्यों होती है तो बाघ की जो बॉडी है यानी मॉस्किटो की जो बॉडी है वो इन दोनों में कांटेक्ट होने में मदद करती है। और ये जो है इसका चार्जिंग पॉइंट है, तो इससे आप लोग इसको चार्ज कर सकते हैं। ये चार्जिंग वाला एलईडी है और यहाँ पर एक वारंटी सील है, यहाँ पर एक स्क्रू है। तो इस चीज़ को खोलेंगे तो इस तरह का देखने को मिलता है। तो यहाँ पर सिस्टम में ये है चार्जिंग वाली प्लग और उसके बाद ये है बैटरी और चार्जिंग सर्किटरी और जो voltage बूस्ट सर्किटरी वो यहाँ पर है। कभी भी मल्टीमीटर से इन दोनों पॉइंट के बीच voltage चेक ना करें, क्योंकि इसमें जो है आपका खतरा हो सकता है कि मल्टीमीटर ख़राब हो जाए और वो ऐसा ख़राब होगा वो नॉन रिपेयरेबल डैमेज, उसके अंदर चिप ख़राब हो जाएगा। तो भाई साहब ये रहा सर्किट। तो ये बैटरी की कनेक्शन है और ये जो है एसी 220 वोल्ट की कनेक्शन है और यहाँ से आप, आपका जो high voltage है वो जा रहा है। तो इसमें तीन तार क्यों, ये जो ग्राउंड है ये दो साइड में लगेगा, दो साइड की नेट में, इसलिए दो तार यहाँ पर है और बीच में एक तार जो है लाइव मतलब कि पॉजिटिव तार ये अंदर में होता है। ओके, अब इस सर्किट को हम लोग डायग्राम ड्रॉ करके देखेंगे। ऐसे तो देख के कुछ पता नहीं चलेगा, जस्ट आपको मैं कुछ ओवरव्यू दे सकता हूँ कि ये जो कैपेसिटर है ये होता है आपका चार्जिंग वाली कैपेसिटर, मतलब कि जिसको आप लोग ट्रांसफार्मर लेस सप्लाई बोलते हैं बहुत लोग, तो ये होता है वो सप्लाई इसके लिए। और ये जो आउटपुट कैपेसिटर है ये जो है चार्ज को स्टोर करता है, जो यहाँ पर बाद में जो स्पार्किंग बनाता है। उसके बाद यहाँ पर कुछ रजिस्टर वगैरह है, ये ब्रिज रेक्टिफायर भी इस चार्जिंग सर्किटरी में काम आती है। और यहाँ पर एक ट्रांजिस्टर है जो लो voltage को लेके, मतलब कि फोर voltage की बैटरी जो है इसको लेके स्विचिंग करता है। ये ऑटोमेटिक स्विचिंग जो है ऑटोमेटिक बन जाती है। जैसे ये ट्रांसफार्मर है, इस ट्रांसफार्मर से ही फीडबैक आती है, एक फीडबैक कॉयल होगा, उससे फीडबैक आके इस ट्रांजिस्टर को चलाता है, फिर ये ट्रांजिस्टर इस ट्रांसफार्मर को चलाता है, मतलब ऐसे ही ये ट्रांसफार्मर और ट्रांजिस्टर मिलकर रिंग करता है। तो ये रिंग के वजह से कुछ voltage यहाँ पर जनरेट हो जाती है सेकेंडरी में। ओके, तो ये रहा इसका सेकेंडरी साइड। तो यहाँ से जो है कनेक्शन यहाँ पर आया, लेकिन यहाँ पर ये voltage जो है उतना काफ़ी नहीं है कि स्पार्क क्रिएट कर सके, तो इसलिए ये जो है voltage डबल आर या ट्रिपल आर कुछ सर्किट लगाया गया है। यहाँ पर तीन डायोड और दो कैपेसिटर और लास्ट में एक फाइनल कैपेसिटर यूज करके, मतलब voltage multiplier circuit है ये। फिर आके ये यहाँ पर इस कैपेसिटर में high voltage बनाता है। यही है थ्योरी इसका। तो फ्रेंड्स ये रहा इसका डायग्राम और ये है सर्किट। तो इस सर्किट में जो एसी 220 वोल्ट इस साइड में इनपुट हो रहा है वो इस साइड में है, और जो आउटपुट high voltage आउटपुट हो रहा है वो इस कैपेसिटर से, तो यहाँ पर ये कैपेसिटर लिखा हुआ है। तो इस डायग्राम को हम लोग एक्सप्लेन करते हैं। जो कंपोनेंट्स है उसको पहले फाइंड कर लेते हैं। तो पहला वाला जो एलईडी है वो इस साइड में लगा हुआ है, ये वाला, और ये जो पुश बटन है ये वो ये वाला है, ये है स्विच ये, और उसके बाद एक और एलईडी है वो यहाँ पर है। ये जो ट्रांजिस्टर है डी एट एट टू वो ये वाला है, ये वाला, और ये ट्रांसफार्मर यहाँ पर है, और आपका जो डायोड और कैपेसिटर से जो voltage multiplier circuit वो यहाँ पर बना हुआ है, और ये तो बता दिया कैपेसिटर। और आपका यहाँ पर ये जो कैपेसिटर चार्जिंग के लिए है वो ये वाला है, और ये ब्रिज रेक्टिफायर जो है वो ये वाला छोटा सा दिख रहा है, और बाकी रजिस्टर कुछ है, तो यहाँ पर दो रजिस्टर, यहाँ पर दो, और यहाँ पर आपका बैटरी है ये वाला। तो फर्स्ट हम लोग चार्जिंग वाला सेक्शन को देखते हैं। तो यहाँ से आप लोग लाइव और न्यूट्रल कनेक्ट कर दिए तो उससे ये एलईडी जो है जलती है, तो वो इंडिकेट करता है कि लाइव इसमें आ रहा है तो चार्जिंग हो रहा है। उसके बाद ये जो कैपेसिटर है ये कुछ इम्पीडेंस ऑफर करती है, जिसको एसी रेजिस्टेंस आप बोल सकते हैं नॉर्मल भाषा में। वो एसी रेजिस्टेंस के वजह से कुछ voltage ड्रॉप हो जाती है और वो रेक्टिफायर के अंदर से डीसी बन के बैटरी को चार्ज करता है। इसको कई लोग ट्रांसफार्मरलेस सप्लाई भी बोलते हैं। उसके बाद इस बैटरी से कैसे ये जो चीज़ें काम कर रहा है देखिए, तो उससे आपका दो स्विच है, एक स्टेज जो है परमानेंटली आप कनेक्ट कर सकते हैं इसको इस साइड में स्लाइड करके, और एक है पुश स्विच, इसको आप जब कनेक्ट करेंगे तो मोमेंटरीली ये सर्किट ऑन होगा। उसके बाद एक एलईडी है कि ये सर्किट ऑन है कि नहीं ये देखने के लिए, मतलब इसको आप प्रेस किया तो एलईडी जलेगा इस तरह से। उसके बाद ये जो ट्रांजिस्टर और ये ट्रांसफार्मर है ये एक सेल्फ ऑसिलेटिंग अरेंजमेंट है। जो जूल थीफ हम बनाते हैं, जूल थीफ सर्किट, वो भी इस तरह से काम करती है, या फिर जो ट्यूबलाइट की चोक होती है वो भी इसी तरीके से काम करती है। इससे क्या होता है, जो ट्रांजिस्टर के अंदर से कलेक्टर में करंट फ्लो हुआ वो एमिटर से निकलेगा, वो एक कॉयल के अंदर से जाती है, और ये कॉयल ट्रांसफार्मर के साथ लगा हुआ है, और इस कॉयल में करंट जाने से इस कॉयल में करंट इंड्यूस हो जाती है, और ये जो है बेस को एक्टिव करता है। फिर ये जो है बेस में जितना ज़्यादा करंट जाएगा उतना ज़्यादा एमिटर में भी करंट जाएगा। उसके बाद एक टाइम पे क्या होगा, मैग्नेटिक फील्ड जो है सैचुरेशन में आ जाएगी, इस ट्रांसफार्मर का जो कोर है वो सैचुरेट हो जाएगी, मतलब करंट बढ़ते बढ़ते एक टाइम पे सैचुरेट हो जाएगी कोर। उसके बाद और करंट बढ़ने से भी मैग्नेटिक फील्ड नहीं बढ़ेगा, फिर ये बेस की जो करंट है वो डिक्रीज करता जाएगा, फिर ये ट्रांजिस्टर ऑफ हो जाएगी, फिर से ऑन होगी ऑफ होगी, ये सब करके ये जो है सेल्फ ऑसिलेटरी एक सिस्टम बनाती है। उसके बाद ये जो प्राइमरी कॉयल है ये है प्राइमरी कॉयल और ये है सेकेंडरी कॉयल और ये है जो फीडबैक कॉयल, आप एफ बी बोल सकते हैं।
तो प्राइमरी कॉयल में करंट जाने से एफ बी कॉयल में करंट आती है, वो ट्रांजिस्टर को ड्राइव करती है। फिर सेकेंडरी कॉयल जो है इसमें लगभग 500 वोल्ट की एक वोल्टेज आ जाती है, मतलब कि इसका जो टर्न रेशियो है वो बहुत ही ज़्यादा है। प्राइमरी में बहुत कम टर्न रहती है, सेकेंडरी में बहुत ज़्यादा टर्न रहती है। इसी वजह से यहाँ पर 500 वोल्ट जैसा कुछ वोल्टेज आ जाती है। उसके बाद एक वोल्टेज ट्रिपलर सर्किट है, इससे वोल्टेज ट्रिपल हो जाती है, तीन गुना हो जाती है। फिर यहाँ पर डेढ़ हज़ार वोल्ट जैसा कुछ वोल्टेज आउटपुट होती है। तो चलिए हम लोग इस सेक्शन को समझते हैं कि वोल्टेज ट्रिपलर कैसे काम करती है यहाँ पर। तो यहाँ पर आपका 500 वोल्ट जो आया वो मान लीजिए एक टाइम पे ये पॉजिटिव था और ये नेगेटिव था। इस कॉयल का जो प्लस माइनस है ये हमेशा चेंज होता रहता है। तो ये एसी है, लगभग कुछ साइन वेव एसी आप मान सकते हैं इस तरह से। इसका जो प्लस माइनस है वो पहले आप समझ लीजिए कि ऐसा था, ये प्लस था और ये माइनस था। ओके, तो इसमें क्या हुआ था, तो ये प्लस होने से क्या होगा कि ये जो डायोड है ये इसके थ्रू इस कैपेसिटर को चार्ज देगा प्लस भी में। ओके, मतलब इसमें आप लोग मान लीजिए भी वोल्टेज आउटपुट हो रही है, मतलब 500 वोल्ट ही मान लीजिए। ओके, तो पहला सर्कल में ये जो प्लस था यहाँ पर 500 वोल्ट ये भर दिया, ये प्लस हो गया, ये माइनस हो गया, इसमें ग्राउंड चला गया। और जो ये वाला सर्किट है इसमें देखिए ये प्लस है, ये माइनस है और ये जो है डायोड के थ्रू माइनस में कनेक्टेड है। तो यहाँ पर भी 500 वोल्ट यहाँ पर बन जाएगी। उसके बाद सेकेंड जो साइकिल है वहाँ पर ये माइनस हो गया, ये प्लस हो गया। ओके, तो फिर से क्या होगा, ये माइनस हुआ, ये प्लस हुआ, तो यहाँ पर जो 500 वोल्ट भरा था उसका पॉजिटिव है ये वाला, नेगेटिव है ये वाला, फिर यहाँ पर पॉजिटिव मिल गया, मतलब पॉजिटिव फिर नेगेटिव। तो ये एक बैटरी के जैसा काम करेगा कॉयल और ये कैपेसिटर एक बैटरी के जैसा काम करेगा। तो ये दोनों बैटरी के जैसा काम कर रहा है, ये कैपेसिटर भी बैटरी के जैसा काम करेगा, जिसका माइनस इस तरफ है, प्लस इस तरफ है। तो यहाँ पर जो है प्लस और माइनस, फिर ये प्लस, मतलब कि ये सीरीज में है दोनों वोल्टेज। तो 500 वोल्ट यहाँ पर बना, यहाँ पर 500 वोल्ट बना, मतलब कि 1000 वोल्ट यहाँ पर बन गया। किसके रेस्पेक्ट में, कि इस पॉइंट के रेस्पेक्ट में। और इस पॉइंट के रेस्पेक्ट में यहाँ पर कितना वोल्ट है, इस पॉइंट का अगर हम लोग जीरो वोल्ट मान ले तो यहाँ पर 500 है, तो यहाँ पर माइनस पाँच सौ होना चाहिए, मतलब इस पॉइंट का हम लोग रेफरेंस मान रहे हैं। तो यहाँ पर है माइनस पाँच सौ वोल्ट, यहाँ पर है एक हज़ार वोल्ट। तो एक हज़ार वोल्ट और माइनस पाँच सौ वोल्ट में डिफरेंस कितना है, पंद्रह सौ वोल्ट। तो वो पंद्रह सौ वोल्ट जो है इस कैपेसिटर में भर जाएगी बाकी सेकंड साइकिल में। फिर से ये साइकिल रिपीट होता जाएगा और इस जो कैपेसिटर है इसमें तीन गुना वोल्टेज इंड्यूस्ड होगा, मतलब स्टोर होगा। तो इसी तरीके से ये high voltage आउटपुट करता है। अगर आपको इस जगह का सर्किट समझ में नहीं है तो आप वीडियो की इस पार्ट को दोबारा देखिए, आपको ज़रूर समझ में आ जाएगा। दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा कौन से बताए, तो अब आपको कोई भी डाउट नहीं रहेगा कि ये चीज़ कैसे काम करती है। दोस्तों अगर इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखना आपको पसंद है तो हमारे चैनल की वीडियोज़ को देखिए। अगर वीडियोज़ पसंद आता है तो एक लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। दोस्तों थैंक यू फॉर वॉचिंग, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में with fresh and new idea. Thanks for watching.